गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो ये सुबह का टाइम है नौ दस बजे का। अभी मेरे यहाँ पुताई का काम मतलब कलर का काम जो है आज लास्ट है, ख़त्म हो गया है लगभग। तो मैं भी सफ़ाई कर रही हूँ गार्डन में। बहुत सारा सामान उन्होंने ऐसे ही फेंक दिया था मतलब हटा के रख दिया था। तो जो मुझे चाहिए चाहिए मैं थोड़ा सेट करके रख देती हूँ और जो नहीं चाहिए कूड़ा कबाड़ा वो फेंक दे रही हूँ। और थोड़ा अपनी गार्डन को भी देख रेख कर देती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह जो काम हो जाते हैं, हो जाते हैं। और देखिए पॉलीथीन वगैरह में और बाकी ऐसे भी चीज़ें ना फालतू की इधर उधर टंगी टुंगी रहती हैं, वो सब आज मैं साफ़ कर दूँगी। और देखिए मेरे जो बीज डाले थे ना, ये देखिए कितने बड़े बड़े हो गई हैं मेरी मूली और ये सब सब्ज़ियाँ, लाल वाली सब्ज़ी है। और उस तरफ़ भी मैंने कुछ लगाए थे, वो सब भी थोड़ी हुई हैं, थोड़ी ख़राब हो गई हैं, तो मैं वो दिखाऊँगी। आज यही क्लीनिंग का काम कर रही हूँ, उसके बाद खाना बनाऊँगी जा कर के दोस्तों। तो ये सब धो धो के रख दूँ जिससे शाम तक सूख जाए या मैं जब भी आऊँ और मेरा सामने का कलर सूख जाएगा तो फिर मैं टांगने के काम आएँगे। तो जब टंगे टंगे रहते हैं तो जाला मकड़ा दुनिया भर के कीड़े मकोड़े अपना घर बनाए होते हैं, तो वही पानी डाल के भिगा दूँगी, उसके बाद दूसरा काम करके फिर उसको भी अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो मैं जो है बिज़ी हूँ काम में अपने, और क्या कहते हैं फिर जो है भैया लोग भी इसी अपना थोड़ा बहुत काम है वो भी करके चले जाएँगे, तो फिर अच्छे से डीप क्लीनिंग मतलब क्लीनिंग मेरे अपने घर की करके और फिर दूसरे मतलब नहाऊँगी धोऊँगी। आज मुझे लेट ही हो जाएगा बहुत, क्योंकि गार्डन में जब मैं आ जाती हूँ तो फिर ये देखिए उड़ करके ऊपर से कवर आया था, दो दिन से पड़ा और मैं इतना ढूंढ रही थी इस कवर को, तकिए का कवर है, चद्दर का, बेडशीट का, ऊपर से उड़ करके इधर गार्डन में पड़ा था, तो उसको भी मैंने फिर रख दिया किनारे, जाऊँगी नहाने तो धो डालूँगी। तो आज लगभग मेरा सारा जो है ना कलर का काम ख़त्म हो गया है और बस थोड़ा सामने सामने का टचअप ही रह गया है उनका, तो वही सब कर रहे हैं। तो मैं उनके साथ पे भी थोड़ा थोड़ा अपना भी काम करे ले रही हूँ, जिससे उनका उनका सामान जाए और मैं अच्छे से सफाई करवाऊँ दीदी के साथ में मिलके। और जो फेंकने का था मैं उनको आवाज़ देकर दे रही हूँ कि ये सब चीज़ें कचरे वाले डब्बे में डाल दो और उधर किनारे रख दूँगी। यहाँ से तो कोई उठाती नहीं चीज़ें, अगर मैं नहीं उठाऊँगी तो फिर पड़े ही रहेंगी, तो साइड में रख दो तो भले वो कचरा वाला आएगा मामा तो अपना लेके जाएगा। और पेड़ पौधा अपना गार्डन भी थोड़ा सा इधर उधर कल बाद में मैं आप लोगों को दिखाऊँगी, सेट सेट वेट कर देती हूँ। जो अभी ना इसको ऊपर नहीं रखूँगी, ऊपर रखने से क्या होता है दोस्तों, पूरा जो है ना मिट्टी मिट्टी पानी डालते हैं ना, तो मैं तो संभाल के डालूँगी, लोग किसी और को बोल देती हूँ तो पूरा पूरा फर्श में मिट्टी फैला देते हैं। तो इस बार अब ना नीचे ही लगा रखूँगी, ऊपर डोरी बंधी हुई है, उसी में मनी प्लांट थोड़ा चढ़ाया था, उसी को थोड़ा ठीक कर रही थी। और उधर पानी चालू हो गया है तो मैं सोच रही उधर पानी भी डाल दूँ।
और अच्छे से पानी वानी डाल के जाओ, नहीं तो यहाँ की मिट्टी वापस आती हूँ तो बहुत पैरों में लग जाती है, कीचड़ हो जाता है पूरा। तो ये सब काम नहाने से पहले वाले काम है जो मैं कर रही हूँ। और उधर गई तो उधर देखा मैंने, वो पिछले वीडियो में मैंने दिखाया भी था, टमाटर वगैरह मेरे लगे थे। वो पता नहीं ऐसा कौन सा फंगस सा नीचे वाइट वाइट कीड़ा सा लगा जा रहा है, फंगस ही लग रहा है, मालूम नहीं क्या क्यों, तो सारे पौधे ख़राब किए दे रहा है। तो मैं ना इधर मेरी मूलियों का क्यारी बना हुआ है, उसी में मैं जहाँ जहाँ जगह है ना उखाड़ उखाड़ के वहाँ से जो जो मुझे पौधे अच्छे लग रहे हैं, मतलब जो जी रहे हैं, ज़िंदा हैं, बचे हैं, तो थोड़े बहुत उनको मैं इधर ला कर के लगा दूँगी। दोस्तों मैं ना मेरे गार्डन में कैसा भी हो, मतलब जो भी मैं बहुत मेहनत करती हूँ इसमें भी आकर के, और घर में भी मेरी बहुत मेहनत होती है। लेकिन अगर जब एक दो दिन नहीं आती हूँ, कोई पेड़ मेरा मर जाता है या कुछ हो जाता है या कोई लगाया होता है और उस, उसकी वजह से कुछ ख़राब हो जाता है, तो मुझे बहुत दुख होता है। पेड़ पौधे ही है तो क्या हुआ, एक पेड़ भी मेरा मर जाता है ना तो मुझे बहुत पछतावा होता है, मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, मैंने ऐसे पानी क्यों नहीं डाल दिया, छाया में क्यों नहीं रख दिया, ऐसा सब मेरे दिमाग में बहुत आता है। मुझे बहुत प्यार है अपने गार्डन से, लेकिन इतना है ज़्यादा कुछ कर नहीं पाती। और एक तो मिट्टी यहाँ की ख़राब है, कुछ भी चीज़ लगा दो बहुत जल्दी तो होती ही नहीं, मतलब बहुत मेहनत करनी पड़ती है तब ये जाकर के आपको जो ये भाजी साग दिख रहा है ना, ये मुझे मिल पाता है। क्योंकि इसके अंदर नीचे मिट्टी के अंदर बहुत कीड़े, मालूम नहीं चींटियाँ हैं क्या है, तुरंत जड़ को नीचे से खा लेती हैं और पौधा ख़राब हो जाता है मेरा। तो नए नए पौधे तो ज़्यादातर बहुत मतलब उनको तैयार करना बहुत मुश्किल है। यहाँ कीड़े वीड़े बहुत हैं अंदर, चींटियाँ एक तो बहुत ज़्यादा खड़े होने भी नहीं देती हैं, तुरंत पैर पे चढ़ जाती हैं लाल चींटियाँ। और इतनी दवाई ववाई मेरे पास रखी है, छिड़काव करते रहते हैं बार बार, लेकिन वो पता नहीं कहाँ से आ ही जाती हैं। और मैं इतनी मगन हूँ ना अपने टमाटर को लगाने में, एक एक करके वहाँ से ला रही हूँ, एक एक करके जगह बना रही हूँ और लगा रही हूँ। पता नहीं ना मैं ना पागल हो जाती हूँ, फिर मुझे टाइम का होश नहीं रहता। और साढ़े ग्यारह करीब होने जा रहा है और मेरा खाना भी नहीं बना है अभी। मैं जा कर के किचन में खाना भी बनाना है मुझे, क्योंकि खाना खाने वाले लोग भी तो तैयार हो जाते हैं ना टाइम से। तो चल तो चलिए दोस्तों, और मैं आ गई हूँ किचन में हाथ मुँह धो करके अच्छे से। और मैं आज क्या बनाने वाली हूँ, आज मैं बनाने वाली हूँ मटर पनीर की सब्जी, और वो भी बिना लहसुन प्याज के। और एक छो-, छोटी सी ट्रिक के साथ मैं बनाऊंगी, देखना कितनी लाजवाब बनेगी। आप होटल का खाना भूल जाएंगे इस पनीर को खाएंगे तो। और डेली रूटीन वाली जो सब्जियां बनाते हैं ना, वो तरीका भी बदल देंगे, क्योंकि इतनी लाजवाब सब्जी बनती है ये। और क्या बोलते हैं, तो टेस्ट भी बिल्कुल अलग टेस्ट आता है। जैसे हम जनरली मटर पनीर को प्याज लहसुन और सब चीज़ डाल के क्रीम वगैरह डाल के बनाते हैं ना, आज मैं वो कुछ भी नहीं डालूंगी दोस्तों। और देखिए मैं कैसे बनाती हूँ, और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने तीन टमाटर वॉश कर लिए हैं, दो खड़ी मिर्च है हरी मिर्च मतलब, और इसको मैंने चार टुकड़ों में डिवाइड कर लिया है। और उधर जो है ना मैं एक थोड़ा सा अदरक है, इसको जो है ना जितना लिया है ये पूरा नहीं लूँगी, आधा लूँगी। और इसको ना मैंने साफ़ करके छोटे छोटे मतलब रफली चॉप कर लिया है, दो तीन टुकड़े में ही काट करके ले लूँगी। आज बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ दोस्तों। रोज़ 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 वही सेम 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 सब्ज़ी खा करके ना जी ऊब जाता है। और इस सब्ज़ी को देखिए मैं गैस जला देती हूँ और कैसे बनाती हूँ, छोटी छोटी ट्रिक है, उससे हमारी सब्ज़ी लाजवाब और बिल्कुल अलग हट के बनती है डेली रूटीन से। मतलब कभी कभी होता है ना, आज ऐसा नहीं बनानी, ऐसा खाने का मन नहीं है, आज ऐसा खाने का है, वो मन तो है, कभी जवान है, कभी कुछ चाहिए इसको, कभी कुछ चाहिए ना, है ना। तो आज जो है ना मैं क्या है देखिए थोड़ा सा उसमें तेल डाली हूँ और तेल में ये जो जो मैंने काटा था ना, सिर्फ मैंने तीन टमाटर लिया है और हम चार लोगों की सब्ज़ी मैं बना रही हूँ। चार टमाटर है, ये तीन टमाटर सॉरी, और दो हरी मिर्च मैंने काट लिया था, उनको दो दो पीस ही किया था। और इसको थोड़ा सा भून लूँगी जैसे कच्चापन इसका मर जाए। और उसके बाद जो है ना इसको ये देखिए ज़्यादा तेल नहीं लिया है, मतलब थोड़ा सा लिया है, फ्राई पैन है तो दिख रहा है। और ये जो है ना ये कितनी पाँच जितनी भी है मतलब मेरे को नहीं है आइडिया कितनी है ये, लेकिन जितनी मुझे चाहिए ना मैं उतनी पनीर ले लेती हूँ। ज़्यादातर दोस्तों मैं आइडिया से ही ज़्यादा काम करती हूँ, एग्जैक्ट काम मतलब मुझसे नहीं होता है कि मतलब इतना लिया तो इतने ग्राम मैं ये डालूँगी, उतने ग्राम ये डालूँगी, ऐसा नहीं। हाउसवाइफ को ज़्यादातर आइडिया से ही काम करती हैं, मैंने देखा है। मतलब आप लोगों ने भी यही देखा होगा कि हम औरतों को ना सिक्स सेंस होता है <laughs> क्योंकि हमको जो है ना हमको पता होता है कितना इसमें जाएगा कितना नहीं जाएगा, क्योंकि डेली का मेरा हम सभी लेडीज़ों का काम होता है ना, तो हमको पता है हमारे घर में कितना लगेगा। ये देखिए अच्छे से भुन गया है, ज़्यादा पकाऊंगी नहीं, सिर्फ थोड़ा थोड़ा सा जो है कच्चापन इसका मर जाए। और बिल्कुल थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है, क्योंकि जब पीसेंगे ना तो ये एक सार होकर के पिस जाएगा, बस इसलिए और कुछ नहीं। तो इसको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए रख दूँगी, थोड़ा ठंडा कर लूँगी जिससे कि मिक्सी चलाते समय कोई दिक्कत ना हो। और जो है ना पनीर को मैंने ना बराबर से काट लिया है, जितना हमको चाहिए था मैंने उतना ले लिया है। और एक टुकड़ा मैंने बचा लिया है कि किसी और चीज़ में, या कई बार बच्चे ब्रेड वगैरह खाते हैं उसके लिए मैंने रख दिया है। और इधर मैंने गैस चढ़ा दी है और थोड़ा सा तेल फिर उसी कढ़ाई में मैं डाल दूँगी। देखिए दो चम्मच तेल डाला है मैंने। और इसमें जो है ना जो मैंने बारीक बारीक तो नहीं सॉरी, जो ये मैंने पीस में काटे थे पनीर को, इसको मैं ना दो तीन बार मतलब अच्छे से ब्राउन कर लूँगी। जो है मतलब बिल्कुल ब्राउन नहीं करूँगी, थोड़ा सा ऐसा रोस्ट कर लूँगी समझ लीजिए। तो ये देखिए, हल्का मैंने थोड़ा सा भून लिया है बस, और ये बिल्कुल डीप फ्राई नहीं किया है। तो ये देखिए मेरा इसमें वो देख, समझ गए होंगे। और फिर इसमें थोड़ा सा मैं तेल डालूँगी। इसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा और तेल ऐड कर लूँगी अपने मसालों को अच्छे से और भूनना है ना मुझे। तो दोस्तों बहुत मज़ा आता है, एक बार ज़रूर आप लोग ये ट्राई करिएगा। और ये मसाला मैं देखिए जो डेली यूज़ का मसाला होता है ना, ये मसाला जो है ना मैं मैंने कोई ख़ास मसाले तो पीसे नहीं तो ये जो मसाले इसको मैं भिगा दूँगी। जब तक मैं अपने और चीज़ें फ्राई वगैरह करूँगी ना, तब तक ये मसाले मेरे धनिया, मिर्च और हल्दी और थोड़ा सा काला नमक इसमें मैंने डाल दिया। देखा ना, आधा चम्मच करीब डाला हूँ, डाली हूँ। और थोड़ा सा दो पिंच के करीब ये देखिए हींग इसी में मिला दूँगी। और थोड़ा सा गरम मसाला था इसमें, ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च है थोड़ा सा। और इसको थोड़ा सा ना, ये देखिए गरम मसाला थोड़ा सा डाल दूँगी, आधा आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिया। और इसको पेस्ट बना करके साइड में रख दूँगी, जिससे ये एक साथ बढ़िया से मतलब फूल जाएगा मेरा मसाला, है ना। ये देखिए, तब तक मेरा तेल भी उधर गर्म हो रहा है कढ़ाई का। और ये देखिए, ये खड़े मसाले मैंने जीरा, तेज़पत्ता और बड़ी इलायची एक और छोटी इलायची भी, हरी वाली इलायची होती है ना, दो ली और लौंग लिए और काली मिर्च, इतना चीज़ मैंने लिया और उससे फ्राई कर दिया। कुछ नहीं, थोड़ा जैसे हम डेली पीसते हैं ना मसाले फटाफट, वो जो क्रीम क्रीम डाल करके खोआ मावा वाला, तो उसमें खड़े मसाले हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते, लेकिन इसमें कोई मसाला नहीं है तो मैंने खड़े मसाले यूज़ किए। देखिए जो टमाटर मैंने पीसा था उसको डाल दिया, उसको अच्छे से मैं भून लूँगी। तो ये जो खड़े मसाले मैंने डाले ना दोस्तों, जब हम सब्जी बनाएंगे ना तो ये बीच बीच में जब मुंह में आते हैं ना, क्रंच करते हैं तो कितना अच्छा टेस्ट टेस्ट आता है ना, एकदम अच्छा सा फ्लेवर मुंह में आता है, तो बहुत अच्छा लगता है। मतलब थोड़ा अलग सी लगती है सब्जी खाने में और कुछ नहीं, और खुशबू भी आ जाती है अलग सी, थोड़ा ट्रिक मतलब थोड़ा सा अलग हटके है और कुछ नहीं। ऐसे तो खड़े मसालों के साथ बहुत चीज़ें बनाते हैं, लेकिन आज हम पनीर को ऐसे ही बनाएंगे। इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। ये वाला जो टमाटर और मिर्च था, अदरक थी, तीन चीज़ें मैंने पीसा था, तो इसको मैं जो है ना एकदम थोड़ा सा नमक डाल दूँ, जिससे तेल जल्दी छोड़ दे ये, क्योंकि आज मुझे लेट ही हो रहा है। और पता तो था पनीर, क्योंकि ये बोल कर गए थे आज मटर पनीर बना दो, तो मैंने सोचा चलो रखी है बना देती हूँ। ये देखिए, तो ये ये थोड़ी अच्छी सी भून गई है। और इधर मैं जो है ना तवे में थोड़ा सा कसूरी मेथी मैं थोड़ा सा भून लूँगी, हल्का भूनूंगी, ज़्यादा लाल मतलब ज़्यादा जलाऊंगी नहीं। ये मेरी बहुत पुरानी एक साल की कसूरी मेथी रखी हुई दोस्तों, इसका कलर इसलिए ऐसा बदल गया है। मैं हर साल अपने घर पर ही कसूरी मेथी बना करके रखती हूँ, मैं बाज़ार का यूज़ नहीं करती।
जब इस बार बनाऊँगी मैं तो पिछले बार भी कभी बनाया था मैंने, वीडियो डाली तो थी शायद, याद नहीं है मुझे, लेकिन इस बार भी मैं कम बनाऊँगी। अभी तो शुरू ही हुआ है सर्दियों का मौसम और अभी आएगी ज़्यादा, जब बाज़ार में अच्छी आने लगेगी बड़ी बड़ी पत्तियों वाली, तो मैं इसको ले करके और सुखा लेती हूँ और घर पे ही एक डिब्बे में भर के रख लेती हूँ। मेरा साल भर के लिए फुर्सत हो जाता है, बाज़ार की इतनी महँगी ज़रा सी रहती है और तो ये मेरे को ज़्यादा अच्छा लगता है। ये मैं काफ़ी साल से मैं घर का ही यूज़ कर रही हूँ। और इसमें जो मैंने मसाले घोल के रखे थे ना, धनिया, हल्दी, मिर्च, गरम मसाला, काला नमक और हींग, तो ये है ये वो मसाला। इसको भी मैं अब मिला करके इसको भी अच्छे से भून लूँगी। और ये दोस्तों दो तीन तो मैं ना काजू ऐसे ही ऐड कर दे रही हूँ। ये तो ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं ऐसे ही अच्छा दिखेगा करके ऐड कर दे रही हूँ और कुछ नहीं है। और ये देखिए मैंने मटर डाल दी अच्छे से, मेरे जो है आ, मसाले अच्छे से भून गए हैं और उसके ऊपर मैंने मटर डाल दी है। मटर थोड़ा सा और ऐसे भूनूंगी क्योंकि हरी मटर थी ना, पक तो जाएगी वो, लेकिन बिल्कुल फ्रेश मटर थी और इसको थोड़ा सा रखूँगी तो वो हो जाएगा। और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और दोस्तों इसमें थोड़ा सा मैंने मैगी मसाला डाला, जो अभी देखा ना आप लोगों ने, थोड़ा सा छोटा पैकेट जो है ना एक मैगी मसाला डाला। उससे तो मतलब इतना अच्छा टेस्ट है तो उसका वैसे भी अच्छा आएगा, इतनी सारी अच्छी चीज़ें पड़ी हैं। नॉर्मली कुछ भी नहीं, वही डेली के मसाले ही तो पड़े हैं, लेकिन वो टेस्ट एकदम अलग आता है। और थोड़ा सा मैगी मसाला डालेंगे ना तो बच्चे इतने चाव से खाते हैं ना। ये थोड़ी सी ब्राउन सी दिख रही है ना दोस्तों, ये मेरी बहुत पुरानी हो गई है, इसलिए ऐसा कलर इसका दिख रहा है। अभी ताज़ी बनाऊँगी ना तो फिर देखना हरी हरी दिखेगी मेरी कसूरी मेथी, तो वो मैं कसूरी मेथी ही डाल रही थी। तो दोस्तों बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा क्योंकि थोड़ा सा मैगी का फ्लेवर रहेगा ना उसके अंदर। और ये देखिए मेरी जो है ना मटर पनीर बन करके रेडी हो गई है। अभी थोड़ी सी पतली है, गरम गरम है ना, रखूँगी ना थोड़ी बिल्कुल एकदम अच्छे से मिल जाएगी वो। और ये तो दोस्तों अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो मेरी ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक कीजिए।